अजे देवगन का असली नाम अगर अजे देवगन नहीं है तो क्या है और किसके कहने पर उन्होंने नाम बदल लिया और ओ माई गौड शिव भक्त अजे देवगन पहले इंडियन है जिनके पास इतली महेंगी चीज है उनके बर्थदे के मौके पर कई राज आगे खुलने जा रहे हैं इसलिए दिल थाम के बैठे दोस्तो पहले तो अजे देवगन के नाम की गुद्धी आपके लिए सुलजा देते हैं दरसल अजे देवगन का असली नाम विशाल वीरू देवगन है और वो शक्स और कोई नहीं बलकि उनकी मा थी जिनके कहने पर उन्होंने अपना नाम अजे रख लिया था जो लोग नहीं जानते उन्हें बता दे कि अजय का फिल्मों की ओर रुझान उनके घर में फिल्मी माहौल की चलते था दिल्ली में जन्में अजय के पिता सर्में फिल्मों के नाम ही स्टंट मैन थे हाला कि अजय हीरो नहीं फिल्म निर्देशक बनने के सपने देखते थे उन्होंने फिल्म निर्देशक शेखर कपूर के साथ सहायग निर्देशक के रूप में काम भी किया था 1991 में आई फिल्म फूल और काटे से अपनी फिल्म करियर की शुरुआत करने वाले अजे देवगन अपनी पहली फिल्म के लिए फिल्म फियर का बेस्ट डेब्यू एक्टर का वार्ड जीत चुके है उन्हें एक नहीं बलकि दो दो बार नेशनल अवार्ड से भी नवाज़ा जा चुका है उन्हें पहला राष्ट्य पुरुषकार महीज भट के फिल्म जख्म के लिए मिला था दूसरा राष्ट्य पुरुषकार अजे देवगन दे लेजंट ऑफ भगत सिंग के लिए ले गए थे हर कोई जानता है कि अजे ने शादी बॉलिवट की मशूर एक्ट्रस काजोल से की है लेकिन ये कईयों को नहीं मालूम कि शादी से पहले अजे और काजोल एक दूसरे को 5 साल डेट कर चुके हैं बता दे कि अजे देवगन और काजोल की पहली मुलाकात साल 1995 में फिल्म हलचल की शूटिंग के दौरान हुई थी इस फिल्म के सेट पर मिलने के बाद अजे देवगन और काजोल की अच्छी दोस्ती हो गई थी और फिर धीरे धीरे ये दोस्ती प्यार में बदल गई पॉकर 800 है जिसकी कीमत 84 करोड रुपे है इसके लावा शिवभक्त अजय ने अपने बंगले का नाम आलिशान शिवशक्ती रखा है सबसे खास अजय देवगन के पास मैसराटी कोट्रोपोर्टे है अजय इसे खरीदने वाले पहले भारतिय है उमीद है कि अजय देवगन से जुरिये रोचक जानकारी आपको पसंद आई होगी भारत की ऐसी ही हस्तियों के बारे में ऐसी ही जानकारी पाने के लिए बने रहे देवभूमी इंसाइडर के साथ आज ही डाउनलोड करें देवगन इंसाइडर एप